Hey everyone, welcome back and welcome to another video on Node.js series. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं streams in Node.js. Okay, so before diving into stream, पहले जानते हैं कि streams की ज़रूरत क्या है एंड कौन सी प्रॉब्लम है जो streams के बिना हम सॉल्व नहीं कर पा रहे थे। सो let us से, ठीक है, तो अभी तक हमें एक सर्वर बनाना आता है एक्सप्रेस में, राइट? हमें आता है दैट हम कैसे किसी फाइल को रीड कर सकते हैं। Let us से मैं तुम्हें एक सिचुएशन दे रहा हूँ, ठीक है, तो let us से तुम्हारा इंटरव्यू चल रहा है, मैं तुम्हारा इंटरव्यू ले रहा हूँ। सो let us say that तुम्हारे पास ना एक टेक्स्ट फाइल है, ठीक है, तो ये क्या है, ये ना एक टेक्स्ट फाइल है, ओके, एंड ये जो टेक्स्ट फाइल है इसके अंदर किसी तरह का टेक्स्ट कंटेंट है, which is okay. So let us say that ये जो टेक्स्ट फाइल है ना, इसका कुछ साइज है, राइट। तो let us say that ये जो टेक्स्ट फाइल है ना, ये फिफ्टी एम बी की फाइल है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, टेक्स्ट फाइल है जिसके अंदर कुछ टेक्सचुअल कॉन्टेंट है और ये फिफ्टी एम बी की फाइल है, ठीक है। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें एक एक्सप्रेस के अंदर, ओके, तुम्हें एक एक्सप्रेस के अंदर एक सर्वर बनाना है जिसके ऊपर लेटर से जो स्लैश राउट है, जब भी यूज़र स्लैश राउट पे आएगा तो हमें क्या करना है, इस पर्टिकुलर जो फाइल है, जो हमारी जो फाइल डॉट टी एक्स टी है, इसके कंटेंट्स को, इसके कंटेंट्स को क्या करना है, हमें यूज़र के पास सेंड करना है, ओके। तो ये सिंपल सा एक टास्क है, ठीक है। तो हमारे पास एक टेक्स्ट फाइल है, टेक्स्ट फाइल के कंटेंट्स को हमें रीड करना है। रीड कैसे करना है, एफ एस मॉड्यूल का यूज़ करके, एंड हमें क्या करना है, इस पर्टिकुलर फाइल के कंटेंट्स हमें रिस्पॉन्स में सेंड कर देने हैं। So you will say that इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, राइट, इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो बहुत सिंपल है, ठीक है। तो लाइक फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा कोड करके देखते हैं तो ये एक सिंपल सा कोड है जो यही काम कर रहा है, right. So you can see that मैंने क्या किया, मैंने एक एक्सप्रेस मॉड्यूल को इंपोर्ट किया, ओके, मैंने एफ एस मॉड्यूल को इंपोर्ट किया, ठीक है। तो मैंने अपना एक्सप्रेस एप्लीकेशन बनाया, मैंने एक राउट बनाया ऐप डॉट गेट, जिसमें हम क्या करते हैं, F S dot read file करते हैं, राइट। तो यू कैन सी दैट ये वो फाइल है, ओके, ये बहुत बड़ी फाइल है, यू कैन सी दैट इसमें बहुत सारा टेक्सचुअल कंटेंट है, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, हम इस फाइल को यहाँ पे रीड करेंगे sample dot T x T को, एंड जो भी डेटा आएगा मैं रिस्पॉन्स में उसको सेंड कर दूंगा। सो यार ये तो बहुत सिंपल था, इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसको रन करके भी देख लेते हैं कि क्या ये सब कुछ सही चल रहा है। सो नोड इंडेक्स डॉट जे एस, तो जैसे मैं लोकल होस्ट एट थाउजेंड पे जाऊंगा, so you can see that ये उस फाइल का जो कंटेंट है वो यहाँ पर हमारे पास आ चुका है। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ प्रॉब्लम कहाँ पे है, ठीक है, where is the problem. So यहाँ पर मेरे पास एक पैकेज है जिसका नाम है एक्सप्रेस स्टेटस Monitor. तो ये हमें बताता है दैट जो हमारा एक्सप्रेस का सर्वर चल रहा है ना, उसकी मेमोरी कंजम्पशन कैसी है, उसकी सीपीयू यूटिलाइजेशन कैसी है। So what you can do is you can just install this package, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर रखा है, so you can see that ये वो पैकेज है एक्सप्रेस स्टेटस Monitor. तो अगर मैं यहाँ पर क्या करूँगा, I will just say const, suppose को हम नाम देते हैं स्टेटस, ठीक है, status equals require and express status monitor, and यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ app dot use status, okay. तो अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ अपने सर्वर को, ठीक है, एंड यहाँ पर now what I can do, I can say local host eight thousand and slash status, तो यहाँ पर क्या होगा, एक स्टेटस Monitor ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा स्टेटस Monitor है, दैट मेरा जो एक्सप्रेस एप्लीकेशन है ना वो कितनी मेमोरी यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो एज ऑफ now जो मेरा सर्वर है ना वो जीरो मतलब one percent C P U utilise कर रहा है एंड फिफ्टी सिक्स एम बी की मेमोरी कंज्यूम कर रहा है, विच इज़ ओके। तो देखना मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, ठीक है। तो रिफ्रेश, जैसे मैंने रिफ्रेश किया मेरा जो डेटा आया और मेरी मेमोरी यूसेज कहाँ गई, one hundred and fifteen M B, right. You can see एक स्पाइक आया, ठीक है। दोबारा करते हैं, मैं इसको कैंसिल करता हूँ, मैं दोबारा से करूँगा रिफ्रेश। जैसे मैंने रिफ्रेश किया मेरी मेमोरी कंजम्पशन 366 एम बी। तो ये क्या हो रहा है basically, why why this happen, ठीक है। तो यू कैन सी दैट अभी कॉन्स्टेंटली वो three sixty six, three sixty five M B के आसपास चल रही है एंड जैसे ही मेरा जो फाइल रीड कंप्लीट होता है वो सडनली ड्रॉप कर जाती है। So can you see this spike, ये जो स्पाइक आया ये मेमोरी एकदम से इतनी ज़्यादा इंक्रीज हुई, ठीक है। तो इसको समझते हैं हुआ क्या। सो बेसिकली हुआ क्या दैट जो ये तुम्हारी फाइल है ना, सपोज ये जो फाइल है, ये पर्टिकुलर जो फाइल है, लेट अस से दैट ये फोर हंड्रेड एम बी की फाइल है, ओके, ये फोर हंड्रेड एम बी की फाइल है। तुमने क्या किया, सो हमने बेसिकली हमने इसको किया F S dot read file, ठीक है। तो यानी कि हमने इस पर्टिकुलर फाइल के जो कंटेंट्स है उसको रीड किया, ठीक है, एंड हमने एक लोकल वेरिएबल बनाया जिसका नाम हमने दिया डेटा, राइट। तो हमने एक लोकल वेरिएबल बनाया था, तो अगर मैं तुम्हें वापस दिखाता हूँ तो ये वो डेटा वेरिएबल है जो हमने बनाया था, राइट। अभी हुआ क्या, इस पर्टिकुलर फाइल के कंटेंट्स पहले इस डेटा वेरिएबल के अंदर गए, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, इस डेटा को हमने रिस्पॉन्स में सेंड कर दिया। रिस्पॉन्स में हमने क्या किया, इसको हमने सेंड कर दिया। कैन आई से दैट मैंने 400 एम बी का डेटा पहले उठाया, मैंने अपनी मेमोरी में रखा एंड जब मेरी मेमोरी में वो पूरा डेटा लोड हुआ उसके बाद मैंने अपने यूज़र को वो डेटा सेंड किया। तो हुआ क्या, कुछ टाइम के लिए जब तक वो डेटा रीड हो रहा था मेरे को 400 एम बी अपनी, मतलब जो मेरी मेमोरी है, जो मेरी रैम है, मेरे को उसमें स्टोर करके रखना पड़ा, correct, which is not a good thing because let us say अभी तो एक ही यूज़र है मेरे एप्लीकेशन का, let us say hundreds of user आ जाते हैं, तो क्या होगा, मुझे इस फाइल को 100 टाइम्स रीड करना होगा and you can already imagine that 400 M B into hundreds of user, तो तुम्हारी जो मेमोरी कंजम्पशन है वो कहाँ तक चली जाएगी। एंड सर्वर्स के ऊपर like you have a limited memory, right. So obviously हमारे पास एक लिमिटेड मेमोरी होती है, let it be eight G B, let it be sixteen G B. तो एक टाइम पे क्या होगा, वो जो हमारी मेमोरी है वो एग्जॉस्ट हो जाएगी, करेक्ट, एंड उससे क्या होगा, तुम्हारा जो सर्वर है वो क्रैश कर जाएगा। सो ये पर्टिकुलर जो वे है ये मेमोरी एफिशिएंट तो बिल्कुल भी नहीं है, करेक्ट, ये मेमोरी एफिशिएंट बिल्कुल भी नहीं है। एंड इस चीज़ को हम रिजॉल्व कैसे करें, how to solve this problem. तो इसको सॉल्व करने के लिए we have a concept of streams.
ओके, तो स्ट्रीमिंग क्या होता है, ठीक है, तो स्ट्रीमिंग वर्ड क्या होता है, तो let us से दैट तुम यूट्यूब पे जाते हो, तुम कोई वीडियो को ओपन करते हो, या फिर जैसे तुम अभी इस वीडियो को वॉच कर रहे हो, क्या ये वीडियो स्ट्रीम हो रहा है? स्ट्रीम का मतलब होता है दैट जैसे जैसे डेटा आता है वो तुम्हें अवेलेबल करता जा रहा है, ठीक है। यूट्यूब वेट नहीं कर रहा कि पहले तुम पूरी वीडियो को मतलब बफर में लोड करो उसके बाद ही मैं उसको प्ले करूँगा, नहीं, जैसे जैसे डेटा आ रहा है वो डेटा प्ले हो रहा है। तो ये चीज़ हम यहाँ पर भी कर सकते हैं। So what I can do is, ठीक है, तो streams का यूज़ कर सकते हैं। nodejs के अंदर streams की बहुत अच्छी सपोर्ट मिलती है। तो मैं एफ एस को बोलूँगा, ठीक है, मेरा फाइल सिस्टम मॉड्यूल को बोलूँगा दैट एक काम करो, तुम ना फाइल को रीड मत करो, तुम ना एक स्ट्रीम करो फाइल को। तुम एक काम करो ना, ये जो फाइल है ना, जो भी ये फाइल है, तुम ना इसको मतलब चंक बाय चंक रीड करो, ठीक है, चंक मतलब छोटे छोटे पार्ट्स में रीड करो। और मैं क्या करूँगा, जैसे ही वो रीड आता रहेगा मैं अपने ब्राउज़र को, मतलब मैं रिस्पॉन्स में वो छोटे छोटे चंक्स को सेंड करता जाऊँगा। बेसिकली फाइल, ठीक है, ये तुम्हारी फाइल है, फाइल में से डेटा आया एफ एस के पास, मतलब मेरे nodejs के पास, और nodejs ने उसी चंक को फॉरवर्ड कर दिया हमारे ब्राउज़र के पास, ठीक है। तो यानी कि उसने मेमोरी में कुछ नहीं रखा। It's like you know, जैसे एक पाइपलाइन बनाया हमने, ठीक है, इसको पाइपलाइन कहते हैं। हमने एक पाइपलाइन बनाया, हम फाइल को ले रहे हैं, जैसे ही डेटा आता है हम अपने फ्रंट एंड को सेंड करते जाएंगे। इससे क्या होगा, मेरा जो पर्टिकुलर, जो मेरी ये सर्वर की मेमोरी है ना, ये स्पाइक, ये स्पाइक अप नहीं करेगी, ठीक है। तो ये कांस्टेंट रहेगी because हम फाइल को बस चंक बाय चंक रीड कर रहे हैं एंड उस चंक को हम साथ साथ ही क्या कर रहे हैं, फ्रंट एंड को स्ट्रीम करते जा रहे हैं। तो इस चीज़ को मैं दिखाता हूँ how you can do this in code, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, तो इस कोड को रिमूव कर देते हैं, ठीक है। सो what I will say, तो पहले हम एक स्ट्रीम बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलूँगा stream equals F S dot read, not read, I will say create read stream. मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक रीडिंग स्ट्रीम बना रहा हूँ, ठीक है। जैसे एक होता है राइटिंग स्ट्रीम, राइटिंग स्ट्रीम होता है जैसे अगर मुझे फाइल में राइट करना है लेकिन मुझे फाइल से रीड करना है स्ट्रीम बाय स्ट्रीम, ठीक है। कौन सी फाइल के ऊपर बनाना है, मुझे sample dot T X T के ऊपर बनाना है एंड इसकी हम इनकोडिंग देते हैं यू टी एफ एट, मतलब कि ये एक टेक्स्ट फाइल है। तो ये क्या बन चुका है, ये एक स्ट्रीम बन चुका है, ठीक है। अगर तो मैं इसके ऊपर होवर करता हूँ, it's a read stream. इस स्ट्रीम को मैं क्या कर सकता हूँ, रीड कर सकता हूँ, ठीक है। अब see what I can do, I can say that F S, not F S, मेरी जो स्ट्रीम है ऑन, ठीक है, ऑन डेटा, यानी कि जब भी इसके ऊपर डेटा आएगा, ठीक है, जब भी एक डेटा आता जाएगा हमारे पास एक चंक आएगा, ठीक है। चंक, चंक क्या होता है, बेसिकली उस पूरे डेटा का एक छोटा सा पार्ट। हमें इस चंक को क्या करना है, हमें इस चंक को, ठीक है, हम क्या करेंगे, रिस्पॉन्स डॉट राइट कर देंगे। सो रिस्पॉन्स डॉट राइट ये पर्टिकुलर चंक, ठीक है। तो यानी कि क्या हो रहा है, मैंने एक रीड स्ट्रीम बनाई सैम्पल डॉट टी एक्स टी के ऊपर। जैसे ही स्ट्रीम के अंदर चंक्स आते जाएंगे मैं उस चंक को अपने रिस्पॉन्स को सेंड करता जाऊंगा, ठीक है। मतलब मैं अपने पास होल्ड नहीं कर रहा हूँ उसको। और जब भी मैं, जब भी ये स्ट्रीम मेरी एंड होगी, स्ट्रीम डॉट ऑन एंड, इसका क्या मतलब कि हाँ मतलब पूरा काम खत्म हो गया, पूरी जो फाइल है वो खत्म हो चुकी है। तो मैं क्या करूँगा, मैं रिस्पॉन्स को एंड कर दूंगा। मैं रिस्पॉन्स को मतलब मैं बेसिकली जो मेरा रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स साइकिल है उसको मैं क्या करूँगा, ख़त्म कर दूंगा। तो ये मेरा क्या है, ये मेरा एक स्ट्रीमिंग पर्पस है, ठीक है। तो let's do one thing, let's just do a node index dot J S, ठीक है। तो अभी मेरी मेमोरी कंजम्पशन क्या चल रही है, इसको रिफ्रेश करते हैं। मेरी मेमोरी कंजम्पशन क्या चल रही है अभी, मेरी मेमोरी कंजम्पशन चल रही है अराउंड 61, ठीक है, मतलब बाय डिफॉल्ट, ठीक है, कोई बात नहीं। अब इसको रिफ्रेश करते हैं। जैसे मैंने रिफ्रेश किया मेरा डेटा आया, यू कैन सी दैट अभी भी वो डेटा आता जा रहा है, राइट। लेकिन मेरी मेमोरी कंजम्पशन कितनी गई, 79, 80, 55, बस इतनी गई। मतलब पहले जहाँ 400 MB data मेरे को यूज़ करना पड़ रहा था, अब उतना यूज़ नहीं करना पड़ रहा है, राइट। एंड यहाँ पर एक और चीज़ what I want to show you that if you go to inspect, ठीक है, तो हम यहाँ पर नेटवर्क को ओपन करते हैं, तो नेटवर्क टैब एंड थोड़ा जूम इन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ दोबारा से, ठीक है, रिफ्रेश। तो जैसे मैंने यहाँ पे रिफ्रेश किया, सो यहाँ पर इफ़ यू विल सी एक रिस्पॉन्स में एक हेडर आया that is known as transfer encoding chunked. इसका क्या मतलब, बेसिकली एक्सप्रेस क्या करती है, जब भी हम ये वाली चीज़ करते हैं ना, जब भी हम रिस्पॉन्स डॉट राइट करते हैं, वो ऑटोमेटिकली एक हेडर सेट करती है जिसको हम बोलते हैं ट्रांसफर इनकोडिंग चंक्ड। इसका मतलब है हम ब्राउजर को बता रहे हैं कि भाई एक बार मतलब जब तुम्हें रिस्पॉन्स मिलेगा उसको क्लोज मत कर देना, तुम्हें डेटा चंक्स में मिलेगा, ठीक है, तो उस हिसाब से हैंडल कर लेना। So what you can do is तुम इसको कॉपी कर सकते हो, ठीक है, and you can just paste it, ठीक है। तो तुम इसके बारे में थोड़ा रिसर्च कर सकते हो दैट ट्रांसफर इनकोडिंग चंक्ड का मतलब क्या होता है, ठीक है। सो यहाँ पर चंक्ड है, तो चंक्ड का यहाँ पर एक डेफिनेशन दिया हुआ है that data is sent in series of chunk, ठीक है। The content length header is omitted in this case at the beginning of the chunk. तो यानी कि ब्राउजर को पता ही नहीं होता दैट जो रिस्पॉन्स आएगा उसका साइज़ क्या है, ठीक है। तो कंटेंट लेंथ हमें नहीं पता होता। जैसे जैसे डेटा आता जाता है हम क्या करते हैं, हम बेसिकली उस डेटा को यहाँ पर ऐड करते जाते हैं। तो इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, इस चीज़ को हम कहते हैं चंक्ड। तो अगर तुम कोई भी बड़ी फाइल को स्ट्रीम करते हो, कोई भी बड़ी फाइल को व्यू करते हो, so you will see that अगर तुम नेटवर्क टैब में जाते हो, सो मोस्ट प्रॉबेबली वो क्या होगा, वो एक चंक्ड डेटा होगा। तो इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, इस चीज़ को हम कहते हैं स्ट्रीमिंग, ठीक है। तो ये होता है streams. अब तुम्हें एक और बहुत मज़ेदार चीज़ दिखाता हूँ। अब streams के साथ ही एक बहुत मज़ेदार चीज़ क्या है, लेट अस से दैट तुम्हें एक प्रोग्राम बनाना है जो इस sample dot T X T file को लेता है एंड इसको जिप कर देता है, ठीक है। तो हमें इस फाइल को लेना है, हमें इसको जिप कर देना है। तो पहला वे क्या होगा, पहला वे क्या होगा कि मैं इस फाइल को पहले रीड करूं अपने NodeJS के अंदर, ठीक है। उसके बाद मैं उसकी एक जिप फाइल बनाऊं अपनी मेमोरी के अंदर और फिर मैं बोल दूंगा F S dot write write file और फिर मैं उस फाइल को राइट कर दूंगा, ठीक है। ये एक वे है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम देखो क्या है, अगर तुम्हारी 400 MB की फाइल है तो क्या हो रहा है यहाँ पे, so basically what you are doing is पहले हम 400 MB की फाइल को रीड करते हैं, ठीक है, फिर मेमोरी में ही हम 400 MB file का एक जिप बनाते हैं, ठीक है। तो यानी कि अब तक मेरी मेमोरी कंजम्पशन 800 MB हो चुकी है। एंड उसके बाद हम क्या करते हैं, इस 400 MB को, आ, को हम क्या करते हैं, राइट करते हैं डिस्क पे। तो कहना है दैट इस पॉइंट तक क्या हो रहा है, 100 MB जो है, 800 MB क्या हो रहा है, मेरी मेमोरी में आ रहा है, which is not a good thing.
ठीक है, इस चीज़ को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए तुम क्या कर सकते हो, let us से तुमने, तुम्हें ये वाला चीज़ आती है तो तुम बोलोगे ठीक है मैं तो क्रिएट Read Stream कर लूँगा, ठीक है। तो हमने ये वाला 400 MB जो है इसको हमने स्ट्रीम कर दिया, ठीक है, स्ट्रीम कर देंगे हम रीडिंग को। लेकिन ये जो पर्टिकुलर जिप है ये तो हमारी मेमोरी में बन रहा है, राइट, ये हमारी मेमोरी में बन रहा है, तो स्टिल मैं 400 MB को यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं तुम्हें एक एग्जांपल दिखाता हूँ। Let us say that तुम्हारे पास एक like we have a built in package जिसको हम बोलते हैं जीलिब, ठीक है। तो ये nodejs के अंदर ऑलरेडी आता है, so you can say just say require zlib. तो अगर मुझे किसी फाइल को जिप करना है, ठीक है, विदाउट मेमोरी यूसेज, हम क्या कर सकते हैं, I can say that, देखना अब यहाँ पे ध्यान से देखना मैं क्या बोलूँगा, I say F S dot read file, ठीक है। तो पहले हम करेंगे क्रिएट Read Stream, ठीक है। तो यानी कि मैं क्या करूँगा, पहले एक रॉ फाइल को मैं क्या करूँगा, एक रीड करूँगा, ठीक है, मैंने रीड कर लिया। उसके बाद मैं उसको पाइप कर दूंगा। पाइप का मतलब क्या होता है, बेसिकली जो भी डेटा आ रहा है उसको कहाँ सेंड करना है, राइट। जैसे हमने यहाँ पे stream dot on data chunk किया, तो बेसिकली पाइप क्या हो रहा है, जो भी डेटा आएगा वो यहाँ पर जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे बोलूँगा जीलिब, ठीक है, डॉट क्रिएट गन जी जिप, ठीक है। तो ये क्या करता है बेसिकली, बेसिकली हमने क्या किया, एक जी जिपर बना दिया, ठीक है। हमने क्या किया, एक, एक जिप फाइल बना दी। उसके बाद जो भी इसकी आउटपुट आएगी हम उसको पाइप कर देंगे दोबारा से, कहाँ पे, F S dot create read stream, create write stream, ठीक है। और कहाँ पे मैंने इसको बोला सैम्पल डॉट जिप। ओके, क्या हुआ ये दोबारा पढ़ते हैं। मैंने बोला दैट एक ना स्ट्रीम बनाओ, ठीक है, यहाँ पे कमेंट करते हैं कि यार एक स्ट्रीम बनाओ जो ना एक रीड स्ट्रीम है। बेसिकली वो क्या करेगी, sample dot T X T को, सैम्पल डॉट टी एक्स टी को रीड करेगी। उसको हमने स्ट्रीम कर दिया एक जिपर के अंदर, ठीक है, जो उसको जिप करेगा, और इसकी जो भी आउटपुट होगी उसको हमने स्ट्रीम कर दिया एफ एस में, हमने इसको क्या किया, राइट स्ट्रीम में, ठीक है। तो यानी कि फाइल रीड होते होते, जिप होते होते ही राइट हो जाएगी, ठीक है, और मेरी मेमोरी में कुछ यूज़ नहीं होगा, ठीक है। रन करके देखते हैं इसको। So basically you can see that अभी हमारे पास एक sample dot T X T file है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, जैसे अपने सर्वर को रीस्टार्ट करूँगा मेरी फाइल जिप हो जाएगी। और ये स्ट्रीमिंग के हेल्प से हुई, तो बेसिकली हुआ क्या, तो मुझे वेट नहीं करना पड़ा, राइट। मतलब मुझे वेट नहीं करना पड़ा कि यार पहले मैं पूरा मेमोरी में लोड करूँ, उसके बाद मैं उसको मेमोरी में जिप करूँ, उसके बाद मैं उसको राइट करूँ। नहीं, मैंने क्या किया, मैंने स्ट्रीमिंग का यूज़ किया, राइट। तो एंड that's it. इससे तुम क्या कर सकते हो, तुम अपनी मेमोरी कंजम्पशन को कम कर सकते हो। सो, एक चीज़ मैं तुम्हें हाईली रिकमेंड करूँगा, what you have to do, you have to go to this website nodejs streams. तो यहाँ पे nodejs की ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगी streams के लिए, ठीक है। तो streams होता क्या है, you have already got the points कि streams क्या होता है, is an abstract interface of networking, ठीक है। So if you go down, तो राइटेबल streams क्या होते हैं जिसमें हम राइट uh, कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है क्रिएट Write Stream का। रीडेबल स्ट्रीम क्या होता है जिसमें हम रीड कर सकते हैं। उसके बाद डुप्लेक्स streams भी होते हैं जिसमें हम दोनों चीज़ें एक साथ कर सकते हैं, राइट। और उसके बाद अगर तुम नीचे जाओगे तो तुम्हें यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिखेंगी, और ये वही एग्जाम्पल है जो अभी हमने किया, ओके।
So this is also good. So you can just explore this particular documentation and streams के ऊपर और चीज़ें पढ़ सकते हो। So this is known as streaming in Node.js. तो काफ़ी बेसिक लेवल वीडियो था, काफ़ी बिगनर था, because streams topic काफ़ी एडवांस है, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बट I hope that एक इनिशियल लेवल पे streams का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। So that's all for this video. मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye, take care.